नमस्कार छात्रों, आज BA PART FIRST PAPER 1ST राजनीति विज्ञान के मूल आधार का अगला जो टॉपिक है वो अपना है शासन के रूप। शासन के कितने रूप हैं? शासन के दो तरह के रूप हैं, एक तो संसदीय शासन और दूसरा अध्यक्षीय शासन। तो आज हम पढ़ेंगे संसदीय शासन व्यवस्था के बारे में। तो संसदीय शासन व्यवस्था क्या है, इसके बारे में अध्ययन करेंगे आज। एक ऐसी शासन प्रणाली जिसमें विधायिका व कार्यपालिका संयुक्त हों तथा अपने अस्तित्व के लिए एक दूसरे पर निर्भर हों, उसको अपन क्या कहेंगे? संसदीय शासन व्यवस्था। इस व्यवस्था में कार्यपालिका लोक सदन के प्रति उत्तरदायी होती है। किसके प्रति उत्तरदायी होती है? लोक सदन के प्रति। तो गौर-, गार्नर ने कहा है कि संसदीय सरकार वह व्यवस्था है जिसमें वास्तविक कार्यपालिका विधानमंडल या उसके लोकप्रिय सदन के प्रति और अंततः निर्वाचकों के प्रति अपनी राजनीतिक नीतियों एवं कार्यों के प्रति उत्तरदायी होती है। इस प्रणाली का जनक इंग्लैंड को माना जाता है। आज अधिकांश प्रजातांत्रिक जो देश हैं उनमें उन देशों का शासन का यही रूप पाया जाता है। आइवर जेनिंग्स ने इसे मंत्रिमंडल या कैबिनेट शासन पद्धति भी कहा है। रिचर्ड क्रॉन मैन व ने इसे प्रधानमंत्री शासन व्यवस्था भी कहा है। ऐसी शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका अपनी नीतियों व कार्यों के लिए विधायिका के लोक सदन के प्रति उत्तरदायी होती है। इसी में सामान्यतः एक औपचारिक या नाममात्र की कार्यपालिका होती है जो शासन के प्रति अनुत्तरदायी की स्थिति में रहती है। अब संसदीय शासन प्रणाली की विशेषताएँ क्या-क्या हैं? तो संसदीय शासन प्रणाली की पहली विशेषता है संसदीय सर्वोच्चता। शासन की इस प्रणाली में संसद एक संस्था होती है जिसमें से कार्यपालिका भी निकलती है। सभी मंत्री इसके सदस्य होते हैं। वे संसद की कार्रवाई में भाग लेते हैं, विधेयकों के प्रस्ताव रखते हैं एवं मत भी देते हैं। संसद द्वारा पारित किसी भी विधेयक पर राज्याध्यक्ष या सम्राट निःशेषाधिकार का प्रयोग नहीं कर सकता। <clears throat> भारत आदि कई देशों में राज्याध्यक्ष किसी भी विधेयक को पुनर्विचार के लिए अवश्य भेज सकते हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त यहाँ संसद की शक्ति भी सीमित है, वह कुछ निर्दिष्ट विषयों पर कानून बना सकती है। दूसरा है द्विकार्यपालिका। इस व्यवस्था में, संसदीय व्यवस्था में राज्याध्यक्ष नामक नाममात्र की कार्यपालिका एवं एक अन्य वास्तविक कार्यपालिका, दो कार्यपालिका होती है। शासन की सभी शक्तियाँ औपचारिक रूप से इसी में व्यक्त होती हैं। वह इन शक्तियों का वास्तविक प्रयोग संसद के प्रति उत्तरदायी कार्यपालिका के माध्यम से करता है। इस वास्तविक कार्यपालिका की नियुक्ति नाममात्र की कार्यपालिका द्वारा होती है। तीसरी विशेषता है कार्यपालिका व व्यवस्थापिका में संयोग। शासन की इस प्रणाली में कार्यपालिका अथवा अर्थात मंत्रिपरिषद के सभी सदस्य व्यवस्थापिका के सदस्य होते हैं। वे अपने कार्यों के लिए उसी के प्रति उत्तरदायी होते हैं। यदि व्यवस्थापिका या विधानमंडल का समर्थन मंत्रिमंडल खो देता है तो उसे पद से हटना पड़ता है। इस पर बेजोट ने कहा कि मंत्रिमंडल वह कड़ी है जो दो भागों को जोड़ती है, जो कार्यपालिका व व्यवस्थापिका के बीच घनिष्ठ गठबंधन का को संभव बनाती है। चौथी है प्रधानमंत्री का नेतृत्व। शासनाध्यक्ष जो कि वास्तविक कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है, वह शासन का प्रवक्ता, मंत्रिमंडल का आधार स्तंभ, लोक सदन का नेता व राष्ट्र का प्रधान संचालक होता है। इसकी शक्तियाँ विस्तृत होती हैं, जिनका प्रयोग वह अपने सहायकों की सहायता से करता है। पांचवी है सामूहिक उत्तरदायित्व। वास्तविक कार्यपालिका का निर्माण विधायिका में से होता है, अतः यह तभी तक पद पर रह सकती है जब तक इसे विधायिका का समर्थन प्राप्त हो। विधायिका कार्यपालिका के प्रति अविश्वास पारित कर हटा सकती है, इससे सभी मंत्री अपना पद खो देते हैं। और छठी है राजनीतिक समरूपता। कार्यपालिका के सदस्यों ने राजनीतिक दल या विचार या पहचान संबंधी एकरूपता होनी चाहिए। यह इसलिए आवश्यक है कि जिस दल का या विचार का विधायिका में बहुमत होता है उसी की कार्यपालिका बनेगी। आज की गठबंधन सरकार ने इसका अपवाद है। और सातवां, विपक्ष की उपस्थिति। विधायिका का बहुमत दल कार्यपालिका का निर्माण करता है या सरकार बनाता है। शेष दल या विचार सदन में प्रभावशाली प्रतिपक्ष की भूमिका निभाते हैं। यह सत्ताधारी दल के रूप में दल का दुरुपयोग को रोकने की सीमा लगाता है और इसकी रचनात्मक भूमिका देश में जनमत का निर्माण करती है। तो ये थी संसदीय शासन व्यवस्था के प्रणाली की विशेषताएँ। <coughs> अब संसदीय शासन प्रणाली की प्रवृत्तियाँ क्या है? विश्व के बहुत सारे देशों एवं भारत में संसदीय शासन का कार्यकारण आज एक लंबा कार्य कालखंड देख चुका है। इस प्रणाली के कार्यक्रम के दौरान कई आर्थिक, सामाजिक परिवर्तनों एवं वैज्ञानिक आविष्कारों ने इसे प्रभावित किया है। वर्तमान की शासन प्रणाली में कुछ एक प्रवृत्ति हैं जो निम्न प्रकार है। पहली, समूह की भूमिका। बीसवीं सदी में राजनीतिक दलों एवं हित व दबाव समूह के विकास ने संसदीय शासन प्रणाली को अवश्य प्रभावित किया। संसदीय प्रणाली में द्विदलीय व्यवस्थाओं में सफलताएँ प्राप्त की। ऐसे देशों में विपक्ष सत्तारूढ़ दल के विकल्प के रूप में सदा तैयार रहता है, किंतु तीसरे विश्व युद्ध के नवोदित देशों में एक दल प्रभुत्वशाली अथवा बहुदलीय व्यवस्थाएँ अधिक प्रभाव में रही हैं। ऐसे देशों में संसदीय शासन को दलों ने अपने अनुसार डालने का प्रयास किया। बहुदलीय देशों में गठबंधन की राजनीति से शासन की शक्तियाँ कमज़ोर हुई हैं और राजनीतिक अस्थिरता का अधिक बोलबाला रहा है। दलों की अधिकता ने राजनीतिक व्यवस्था में गंभीर समस्याएँ उत्पन्न की। ऐसे में शासन पर दलीय प्रभुत्व बहुत कमज़ोर हुआ और विशिष्ट हितों में दबाव समूह का प्रभाव शासन पर बढ़ गया। दूसरी प्रवृत्ति है जनसंचार के माध्यम और जनमत की भूमिका। आधुनिक युग में तीव्र सूचना विकास ने संसदीय शासन प्रणाली में पारदर्शिता को बढ़ावा दिया है। शासन की प्रत्येक गतिविधि पर आमजन की दृष्टि रहती है। इससे ये फ़ायदा ज़रूर हुआ है कि संपूर्ण राष्ट्र की एकता की अभिव्यक्ति अवश्य प्रधानमंत्री नेतृत्व के में मज़बूत होती है। तो शासन द्वारा संपूर्ण फैसले जन भावना के अनुकूल ही रहने का प्रयास किया रहने का प्रयास किया जाता है। कई बार जनमत संग्रह का अवलंबन भी किया जाता है। और तीसरी है नौकरशाही की भूमिका। बीसवीं सदी में अर्ध व राज्य के क्षेत्र में आमूल परिवर्तन होने से जन कल्याणकारी कार्यों को प्राथमिकता मिलने लगी। शासन और प्रशासन में विशेषज्ञता का महत्व इसलिए बढ़ने लगा, इससे समाज में अर्थव्यवस्था अत्यधिक जटिल हो गई। इन जटिलताओं और कार्य क्षेत्रों का सामना संसदीय शासन प्रणाली में स्थायी कार्यपालिका अर्थात नौकरशाही की विशेषज्ञता द्वारा करने का प्रयास किया गया है। मंत्री एवं संसद द्वारा महत्वपूर्ण विधेयकों में के मोटे मोटे बिंदु तय किए जाते हैं। शेष विधायन के प्रस्ताव प्रदत्त व्यवस्थापन के तहत विशेषज्ञ नौकरशाहों द्वारा तय किए जाते हैं। इस प्रकार वास्तविक शासन नौकरशाही ही करती है। और चौथा है मंत्रिमंडल की भूमिका। राजनीतिक दलों की संगठन शक्ति एवं कठोर अनुशासन ने मंत्री परिषद को संसद पर क्या कर दिया? हावी कर दिया। संसद में बहुमत के बल पर सत्तारूढ़ दल अधिनायकवादी ढंग से कार्य करता है। संसद की अधिक सदस्यता व सदस्यों की तकनीकी विशेषज्ञता व जानकारी न होने के कारण उसकी भूमिका कम हुई है। इसके परिणाम स्वरूप मंत्रिमंडलीय तानाशाह का स्वरूप भी कई बार देखने को मिलता है। तो लॉर्ड हिवर्ड ने मंत्रिमंडल की तानाशाही की ओर ही ध्यान दिलाया है। तो ये थी संसदीय प्रणाली का अर्थ और उसकी परिभाषाएँ, उसकी विशेषताएँ और संसदीय प्रणाली की जो प्रवृत्तियाँ हैं वो। अब अगले वीडियो में हम इसके संसदीय प्रणाली के गुण और दोषों के बारे में अध्ययन करेंगे।